किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? सुबह का समय है, चलिए एक बार नजर डाल लेते हैं पोल्ट्री और अंडे के थोक भाव पे। स्टार्ट करते हैं पोल्ट्री रेट से और उसके बाद मैं वीडियो के अंत में मैं अंडे के रेट भी बताने वाला हूं और वीडियो के आखिर में मैं आपको कुछ जो है वो नोटिस देने वाला हूं जो कि पोल्ट्री फार्मर के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खास तौर पे हमारे जो चैनल के व्यूअर है उनके लिए। तो बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक they करके व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना ना भूलें। चित्तौड़ का स्टार्ट करते हैं, अच्छी खबर आ रही है, एक सौ दो रुपीज का रेट है। अनंतपुर एक सौ दो रुपीज, अंगूल अट्ठासी रुपीज, ब्याज बानवे का रेट है। विजयवाड़ा जो है वो सौ का रेट जा रहा है। नीलौर एक सौ दो रुपीज, गुंटूर सौ रुपीज, गोदावरी छियानवे रुपीज, हैदराबाद एक सौ दो रुपीज, करीमनगर एक सौ दो रुपीज, वरंगल एक सौ दो रुपीज, सिद्दीपेट एक सौ दो रुपीज। तो कुल मिला के आंध्र प्रदेश तेलंगाना में काफी बढ़िया रेट खुला है। बिहार पोल्ट्री की बात कर लेते हैं, नब्बे तक जा रहा है, नब्बे तक यहाँ पे पटना का रेट है। नवादा की बात कर लेते हैं, अस्सी रुपीज का रेट है। सारण तिरासी रुपीज, आरा तिरासी रुपीज, भागलपुर पिचासी तक जा रहा है, सुपौल पचहत्तर तक है। पूर्णिया जो है वो अठहत्तर तक रेट है, मोतिहारी छिहत्तर तक, मुजफ्फरपुर छिहत्तर तक, हाजीपुर पिछहत्तर तक, बेगूसराय पिछहत्तर, दरभंगा पिछहत्तर का रेट है। तो रेट यहाँ पे इंक्रीज किए हैं, जितना थे पहले उससे थोड़ा सा इंक्रीज किए, काफी बढ़िया रेट है, ऐसा इसको नहीं कहा जा सकता है। छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं, रायगढ़ छियानवे तक है, खरसिया संतानवे रुपीज, पत्थलगांव संतानवे रुपीज, बिलासपुर संतानवे, अंबिकापुर अंठानवे रुपीज, कोरबा अंठानवे रुपीज, राजनांदगांव पंचानवे, रायपुर छियानवे के रेट है। दिल्ली अगर बात कर लेते हैं तो दिल्ली गाजीपुर मंडी का मेरे पास अभी तक पूरा अपडेट नहीं आया है। वलसाद की बात कर लेते हैं, सत्तासी का रेट है। रमौल सिमरन पिचासी रुपीज, भरूच चौरासी रुपीज, बड़ौदा जो है वो चौरासी का रेट है। आनंद इक्यासी रुपीज, आनंद चौरासी रुपीज के रेट है। वड़ावल अट्ठासी रुपीज, मंगरोल अट्ठासी रुपीज। आनंद ओपनिंग की बात कर लेते हैं, पिचासी के रेट है। अहमदाबाद चौरासी रुपीज, पालनपुर चौरासी रुपीज, मोर्चा चौरासी रुपीज, जामनगर पिचासी, वानकेनेर पिचासी का रेट है। हरियाणा की बात कर ले, मोटा मुर्गा पैंसठ, तंदूरी जो है वो पिछहत्तर का है, कोई भी यहाँ बदलाव नहीं है। झारखंड का रेट अगर बता दूं तो बोकारो छियासी रुपीज, बरही छियासी रुपीज, ये मैं मोटे मुर्गा का रेट बता रहा हूं आपको। रांची छियासी का रेट है, जमशेदपुर छियासी रुपीज। तंदूरी की वहीं अगर बात कर लेते हैं, बोकारो की बात कर लेते हैं, पंचानवे का रेट है। बरही जो है वो बानवे रुपीज के रेट है। रांची जो बात कर लेते हैं छियानवे रुपीज के रेट है। तंदूरी एक के जी साइज। जामनगर की बात, सॉरी जमशेदपुर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे तिरानवे तक का रेट आ रहा है। पलामू की बात कर लेते हैं, पलामू में 92 का है। बरही की अगर बात कर लेते हैं, बरही में जैसा कि मैंने बता दिया कर्नाटका, कर्नाटका में बेंगलोर एक सौ तीन रुपीज, मैसूर एक सौ आठ रुपीज, बेलगम पंचानवे के रेट है। एमपी की बात कर लेते हैं, मोटा मुर्गा छिहत्तर रुपीज, मीडियम बानवे का है, तंदूरी जो है वो बानवे का चल रहा है, मीडियम छियासी का है। जबलपुर बानवे का चल रहा है, तंदूरी रुपीज, छिंदवाड़ा चौरानवे रुपीज, सिनोय अट्ठासी, होशंगाबाद बिरासी रुपीज, बालाघाट सतासी, बैतूल सतासी रुपीज के रेट है। भोपाल सौ तक जा रहा है। रतलाम की बात कर ले एक सौ रुपीज तक जा रहा है। उज्जैन जो है वो पचहत्तर से स्टार्ट हो रहा है, मोटा मुर्गा पचहत्तर का है लेकिन तंदूरी सौ तक जा रहा है। इंदौर की बात कर लेते हैं, वहां भी एक सौ दो तक जा रहा है। सिमरन जो है वो इंदौर पिछहत्तर रुपीज का मोटा मुर्गा बेच रहा है। राजनगर पिछहत्तर रुपीज, जतारा चौहत्तर का मोटा मुर्गा है, झांसी पंचानवे का तंदूरी है, ग्वालियर पंचानवे का तो तंदूरी है, अगर मोटा मुर्गा बहत्तर का रेट है। साधुहॉल की बात कर ले बानवे रुपीज तंदूरी है, चुरहट बानवे का तंदूरी है, भोपाल चौरानवे का तंदूरी चल रहा है, बिरासी का मोटा मुर्गा है। महाराष्ट्र की बात कर ले छियासी रुपीज, कल्याण छियासी रुपीज, पुणे पिचासी, मुंबई सतासी, मालेगांव चौरासी, वसीम नब्बे रुपीज के रेट है, चंद्रपुर पंचानवे रुपीज, गोंडिया अट्ठासी रुपीज, यवतमाल पंचानवे रुपीज, नागपुर एक सौ चार रुपीज, बीड सतासी रुपीज और लातूर जो है वो सतासी का रेट है। पंजाब की बात कर लेते हैं, मोटा मुर्गा जो है वो सत्तर का बिक रहा है। वहीं अगर तंदूरी की बात कर लेते हैं पचहत्तर छिहत्तर तक जा रहे हैं। पठानकोट की बात कर लेते हैं, यहाँ तो त-, मोटा मुर्गा ही साठ का है, तंदूरी जो है वो सत्तर तक जा रहा है। काफी गंदा रेट इसे बोला जाएगा। पंजाब में ओवरऑल काफी खराब रेट ही रहते हैं, लेकिन इस बार भी बहुत खराब रेट है। राजस्थान की बात कर लेते हैं, झालावाड़ बहत्तर, अजमेर छियासठ रुपये, जयपुर बासठ रुपये, झुंझुनू साठ रुपये, कोटपुतली अंठावन, सीकर साठ, रिगा साठ और कोटा इकहत्तर रुपीज, तमिलनाडु चौरानवे रुपीज के रेट है। वेल्लोर भी पंचानवे छियानवे तक जा रहा है। इलाहाबाद यूपी चलते हैं, मोटा मुर्गा सतहत्तर का बिक रहा है, आजमगढ़ सतहत्तर रुपीज, गोरखपुर छिहत्तर रुपीज, वाराणसी अठहत्तर रुपीज, बहरीच सत्तर रुपीज, लखनऊ बहत्तर रुपीज, कानपुर चौरा चौहत्तर रुपीज और जगदीशपुर छिहत्तर का रेट है। वेस्ट बंगाल की बात कर लेते हैं, कोलकाता सत्तासी का रेट है, मदीनपुर पिचासी रुपीज, सिलीगुड़ी अस्सी रुपीज, दार्जिलिंग की बात कर लेते हैं अस्सी का ही रेट है। तो दोस्त ये तो रहे हमारे पोल्ट्री रेट। अब चलिए हम लोग अंडे के रेट जान लेते हैं रोज की तरह। अंडे के रेट जानने के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि वीडियो के अंत में एक नोटिस है, उसे सुनना ना भूलें। कोलकाता की बात कर लेते हैं, चार सौ बिरासी रुपीज, लखनऊ चार सौ सड़सठ रुपीज, ये पर हंड्रेड एक के हिसाब से है। चेन्नई चार सौ अंठावन, अजमेर तीन सौ अड़तीस रुपीज, बिहार चार सौ चालीस, विजयवाड़ा तीन सौ अड़तीस, अहमदाबाद चार सौ बीस, सूरत चार सौ तीस रुपीज, हॉस्पेट चार सौ सोलह, बेंगलोर चार सौ तिरपन, झांसी चार सौ पचास, रतलाम चार सौ तिरसठ, करनाल तीन सौ सॉरी चार सौ अड़तीस रुपीज, कानपुर चार सौ इक्यासी, रायपुर चार सौ इकसठ, मुंबई चार सौ उनासी, दिल्ली की बात कर लेते हैं चार सौ अंठावन का रेट है। अब मैं जिस नोटिस की बात कर रहा था वो बता रहा हूं मैं। कल जो है वो मैंने eggrate अपडेट किया, पोल्ट्री रेट अपडेट किया, साथ ही साथ शाम में जो है वो मैंने chicks rate भी अपडेट किया। मैं जब कमेंट पढ़ने जाता हूं तो रेट अगर डाउन होते हैं और अप होते हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि इसे अप और डाउन करने में मेरा कोई रोल नहीं रहता है, लेकिन फिर भी जो है वो कमेंट मैं देखता हूं तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा जो है वो नहीं लगता है। ठीक है, तो रेट बढ़ना घटना जो है वो जो हमारे कम बड़े-बड़े कंपनीज रहते हैं, होलसेलर रहते हैं, उनके हाथ में रहता है। तो ऐसे कमेंट करने से पहले एक बार बिल्कुल सोचे कि इसके लिए जिम्मेवार कौन है। जो लोग जो है वो अपने फार्म को कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे लगा रहे हैं, असली जिम्मेदार वो है। तो वो अगर आपके सर्कल में है तो उनको कन्विंस करें, उनको समझाएं, ना कि जो है वो कहीं दूसरा जगह कमेंट करने से बेहतर है कि हम लोग जमीन पे काम करते हैं। मैं पोल्ट्री फार्मर के लिए हमेशा तैयार हूँ, जितना हेल्प हो सकता है, कोई दिक्कत है, कोई सवाल है, कोई सुझाव है, मैं हमेशा बोलता हूँ कमेंट बॉक्स में डालिए, उसको जो है मिलकर के सॉर्ट आउट किया जाएगा। और जो है वो, जो भी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रहे हैं उनको थोड़ा सा कन्विंस कीजिए, उनके वजह से ही पोल्ट्री रेट जो है वो खराब है। आप जिस एरिया में देख लेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का तादाद जो है वो ज़्यादा है, वहां देखेंगे कि रेट सुधरने का चांसेस बिल्कुल कम रहते हैं। तो बस इतना ही बोलना था, फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल ने सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक दीजिए, धन्यवाद।